One day ago.
अरे क्या फंस गया मुँह में?
क्या हम इस वीडियो पे, क्या हम दस हजार लाइक पूरे कर सकते हैं क्या इस वीडियो पे? ठीक है,
ठीक है, ठीक कहा है, अरे ठीक है, अरे।
लेकिन आज के एपिसोड की अगर पहली अपडेट की बात करें तो आती है भाई वो अपने स्वदेशी यानी कि indian football से। तो भाई तुमको पता है कि जिस तरीके से हम स्टोरी डेवलप कर रहे हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो पहला मैच होने वाला है साफ चैंपियनशिप का, वहां पर प्रॉब्लम ये आ रही थी कि भैया देखो दो चीज़ें होती हैं जो कि पाकिस्तान फुटबॉल टीम को चाहिए थी। देखो पहली चाहिए थी उनको पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड से एनओसी यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी कुल मिला के उनको कोई आपत्ति नहीं है कि पाकिस्तान यहाँ पर आए और हार जाए।
अकड़ में रहते हैं।
इसी के साथ यहाँ पर दूसरी चीज उनको और चाहिए थी, वो थी यहाँ पर वीजा, और वीजा यहाँ पर इंडियन एम्बेसी यहाँ पर उनको इशू करता और दोनों में ही एडमिनिस्ट्रेटिव लेट हुआ है। ये खुद यहाँ पर पाकिस्तान के मैनेजर ने कंफर्म किया है कि भैया देखो यहाँ पर दोनों ही जो हमारे कहते हैं ब्यूरोक्रेटिक प्रोसेस थे उसमें देरी हुई है और इसके चलते जहां 18 जून को वो पहुंच जाने चाहिए थे, अब ये बताया जा रहा है कि वो लगभग मैच से सिर्फ 12 घंटे पहले पहुंचेंगे। अब चाहे देखो यार कोई भी हो, लेकिन किसी भी ऑपोजिशन टीम के लिए ये इजी नहीं होता और उसमें भी आपको समझना पड़ेगा कि पहले वो यहाँ पर मॉरिशस से मुंबई आएंगे और फिर मुंबई से बैंगलोर की फ्लाइट लेंगे, तो जो थकान होती है वो डेफिनेटली होती है। लेकिन खैर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पर जो मैच है उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है और वो बहुत ईजीली यहाँ पर होने वाला है एज पर द शेड्यूल. खैर इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी inter miami की। तो भैया लियोनेल Messi को अनाउंस करने के बाद अब inter miami उनकी दोस्तों की गैंग भी पूरी तरीके से कंफर्म करती हुई दिख रही है। यहाँ पर रिपोर्ट आई है, अगर आप मियामी हराल्ड की अगर बात करोगे तो उस अखबार ने ये रिपोर्ट छापी है कि यहाँ ऑफकोर्स देखो तुम लेवल देख रहे हो, मियामी हराल्ड जो कि वहां की लोकल न्यूज़पेपर है उसने एक्चुअली में जो ओरिजिन यूज किया है वो एमडी यानी कि मुंडो डेपोर्टिवो का यूज किया है। लेवल देख रहे हो तुम स्पेनिश रिपोर्ट का, अलग ही फूकते हैं। यहां पर उन्होंने ये चीज कंफर्म किया है कि देखो भाई अभी बहुत क्लोज आ चुकी है सर्जियो बुस्केट को साइन करने में और इसके साथ साथ यहाँ पर jordi alba के साथ भी कॉन्टैक्ट बनाया जा रहे हैं। मेरे को आज भी याद है जब लियोनेल Messi ने अपना डिसीजन को लेकर जो इंटरव्यू दिया था उसमें उसने कहा तो था कि भाई हम बहुत सारी चीज़ें एक्सचेंज करते हैं, आ, मैं Sergio Busquets, Jordi Alba and Luis Suarez, लेकिन हमने ये चीज़ कंफर्म नहीं करी थी कि भैया हम एक ही क्लब में खेलने वाले हैं। मेरा डिसीजन तो inter miami का था, उनका वो देखेंगे। लेकिन तुमको क्या लगता है कि सही में यहाँ पर भाई वो एक डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट था, लियोनेल Messi अगर चाहे और क्या पता ही ऑलरेडी टोल्ड देम कि भाई तुम यहाँ आकर खेलो, और क्यों नहीं भाई, लाइक क्यों नहीं उनके पास अगर हम सर्जियो बुस्केट्स की बात माने तो वो कोई मेरे ख्याल से यूरोपियन टीम के लिए तो नहीं खेलेगा। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि सऊदी I think they have a good amount of share कि वो इन दोनों प्लेयर को साइन कर सकते हैं, लेकिन जब लियोनल Messi का फैक्टर आता है तो यहाँ पर डेफिनेटली और ऑफकोर्स जो यूएस का लाइफस्टाइल है वो भी थोड़ा सा यहाँ पर चीज़ों को संभाल लेता है अपने तरफ से। खैर इसके रिगार्डिंग एक चीज़ और बात करते हैं, वो है यहाँ पर बारसा से रिलेटेड Gundogan की। अब देखो हाल ही में यहाँ पर पेप गार्डियोला ने दो तीन चीज़ कंफर्म करी। देखो सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि अभी बारसा का मैनेजर जावी है और मैं चाहता हूं कि जावी बारसा का मैनेजर आने वाले काफ़ी सालों के लिए बने रहे, लेकिन उन्होंने ये भी चीज़ कंफर्म कर दी कि एज बारसा मैनेजर पेप का जो रोल था वो बारसा में चैप्टर खत्म हो चुका है। And it is really really I think make sense, क्योंकि अब देख तुम ये देखो बात करो ना कि like Barcelona under Pep Guardiola is one of the best teams in the world अपनी हिस्ट्री की अगर हम बात करें, if not already the best. तो यहां पर तुमको समझना पड़ेगा कोई मैनेजर अपनी हिस्ट्री को क्यों खराब करेगा। आप इसमें डेफिनेटली जिडान का भी एक केस आता है, बट सबका अपना अपना पर्सपेक्टिव होता है। जैसे इसका प्राइम एग्जांपल आप हाल ही में देखो स्पेलिटी की बात करें कि स्पेलिटी ने नेपोली को 33 साल बाद स्कूडेटो जितवाया और उसके बाद एक साल बाद ही छोड़ दिया, क्योंकि उसको पता है कि अब मैं कितना ही अच्छा कर लूं यहाँ पर जो मेरा अगला सीजन होगा ना वो खराब ही जाएगा, क्योंकि लोग उसको कंपेयर करेंगे। सेम चीज यहाँ पर पेप ने भी कहा। लेकिन अगर Gundogan की बात करें तो भाई Gundogan के रिगार्डिंग पेप ने यह मान लिया कि हाँ देखो बारसा पूरी तरीके से पीछे पड़ी हुई है, लेकिन पीछे तो सिटी भी पड़ी हुई है। अब Gundogan ने हाल ही में ये चीज कंफर्म करी थी कि डिसीजन अभी भी नहीं बना है, जो कि इस हफ्ते आ सकता है। ऐसे में बारसा के बहुत सारे प्लान्स यहां पर इस चीज पे टिके हुए हैं कि Gundogan का क्या डिसीजन रहने वाला है। अभी के माने तो देखो सऊदी का एक बहुत बड़ा ऑफर है, लेकिन यहां पर सऊदी का कोई चांस नहीं है। खैर सऊदी का ऑफर बर्नार्डो सिल्वा के लिए भी है, लेकिन मैं तुमको बता दूं अभी जब Neymar वाली चैप्टर पे बात करेंगे कि बर्नार्डो का सीन वहीं का ही लग रहा है। देखो यहां पर तुमको समझना पड़ेगा कि सऊदी नहीं है, it's Arsenal versus Manchester City versus Barcelona, और जहां पर मेरे को सबसे ज्यादा चांसेस बार्सिलोना के लिए ही लग रहे हैं। I think यहां पर सिटी एंड मोमेंट पे भी चीज चेंज नहीं कर पाएगी, डिस्पाइट कि उनका ही प्लेयर है। खैर इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी यहाँ पर courtois की। तो भाई belgium में यहाँ पर देखो लड़ाई हो रही है, तुमको याद होगा वर्ल्ड कप के दौरान भी इनके बीच में लड़ाई हुई थी, जब Kevin De Bruyne versus Lukaku versus Eden Hazard versus Courtois versus Vertonghen, इन सब में भिड़, आपस में भिड़ गए थे, आपस में मल्टीवर्स ऑफ चुदम पट्टी खेल रहे थे। लेकिन तुमको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि हाल ही में हुआ यह है भाई देखो यहाँ पर दो मैचेस थे भाई, पहला ऑस्ट्रेलिया के साथ था और दूसरा यहाँ पर एस्टोनिया के अगेंस्ट था। अब केविन डिब्रॉइन को इंजरी थी, तो आपको पता है तुमको केविन डिब्रॉइन ही कैप्टन रहते हैं। ऐसे में यहाँ पर courtois जिसने लगभग 102 103 यहाँ पर अपीयरेंस करी है belgium में, वो one of the senior player है और one of the most successful player भी है अगर हम belgium team की बात करें। वहां पर दिक्कत ये हो गई कि भाई वहां पे जो नए मैनेजर हैं जिसने रॉबर्टो मार्टिनेस को रिप्लेस करा, I think टोडेक्स है, टेडोक्स है, टुडू है, पूपत यार है बस। तो उस बंदे ने क्या करा कि उसने लुकाकू को कैप्टन बना दिया।
अब इस चीज से आहत कोर्तुआ काफी नाराज हो गया। भाई कोर्तुआ जब टीम मैच खत्म हुआ तो भाई यहां पर कोर्तुआ वापस से टीम को रिपोर्ट ही नहीं करा, मतलब वो आया ही नहीं। अब इसको एक्सप्लेन करते हुए यहां पर मैनेजर ने कहा कि देखो मेरे पास एकदम आया वो और कहता है कि यार मैं वापस नहीं आ रहा, मैं तो घर जा रहा हूं क्योंकि मेरे को, मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूं कि मेरे को कैप्टन नहीं बनाया गया। भाई ये कितनी खराब चीज है, मतलब I think Courtois के लेवल का प्लेयर भी ये बकर काट रहा है। This is really really sad to see and for all of you जो कि ये सोच रहे हैं कि भाई वो इतना सक्सेसफुल है, वो इतना एक्सपीरियंस है और उसका कन्विक्शन के ताली बजानी चाहिए कि भाई वो कैप्टनशिप मांग रहा है। भाई क्या कैप्टनशिप टीम के परफॉर्म करने से भी बड़ी होती है क्या? क्या रियाल मैड्रिड में रोनाल्डो ने हमेशा से कैप्टनशिप ली थी क्या? क्या पोर्चुगल में हमेशा से रोनाल्डो कैप्टन था क्या? अपने इनिशियल डेज की अगर हम बात करते हैं, और ऑफ कोर्स मतलब मेरे को ये लगता है कि you have to be respectful regardless. जब मैनचेस्टर यूनाइटेड में क्रिस्टियानो रोनाल्डो आया था, I think 90% लोग ये मानते थे कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो को कैप्टन बनना चाहिए था, लेकिन फिर भी मैगवायर था ना, तो क्या क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने खेलने से मना कर दिया था? डिस्पाइट द फैक्ट कि ड्रेसिंग रूम में कुछ भी बकर कट रही हो, लेकिन पब्लिकली आप जो एग्जाम्पल डाल रहे हो वो बहुत मैटर करता है। और कोर्तुआ यहां पर इतना एक्सपीरियंस्ड है, इतने बड़े क्लब को रिप्रेजेंट करता है, इतनी बड़ी कंट्री को रिप्रेजेंट करता है, इतना सक्सेसफुल है, और उसके बाद ये कह रहा है कि नहीं मैं मायके चली जाऊंगी, तू देखते रही हो, क्या काजोल है क्या तू? तो ये मेरे को बहुत डिसअपॉइंटिंग लगा। मैनेजर का टेक बहुत अच्छा था, उसने कहा कि देखो one of the he is the best goalkeeper, बहुत बढ़िया प्लेयर है, मैं मना लूंगा, लेकिन अभी के लिए हमको यहाँ पर। और एक चीज और अच्छी लगी, उसने ये कहा कि देखो हम सबने टीम में कलेक्टिवली डिसाइड किया था ड्रेसिंग रूम में कि भाई ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट लुकाकू कैप्टन बनेगा और एस्टोनिया के अगेंस्ट कोर्तुआ कैप्टन बनेगा। बस फिर भी ये बकर कट गई। अब खैर इस ये मेरा जो ओपिनियन है वो इस स्टोरी के बेस पे, कुछ और अगर स्टोरी निकल आई पलटी मार लूंगा मैं। खैर इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी Neymar को लेके। भाई Neymar वाला चैप्टर को लेके मैं तमाम पिछले कुछ दिनों से देख रहा था, एक कमेंट सेक्शन में तो काफी सारे लोग पूछ रहे थे कि भाई Neymar पे अपडेट नहीं है, क्या है, ऐसा कैसे हो सकता है कि Neymar पे व्यूज तू नहीं छाप रहा, तो मैं आ गया छापने। देखो यहां पर अभी अगर तुमको मैं अभी करंट सिनेरियो की बात बताऊं ना, तो सिस्टम ये बैठा हुआ है कि लुइस एनरिके बन रहा है psg का मैनेजर, ये यहाँ पर 90% कंफर्म है। And this time I think दोनों तरफ से चीजें बहुत सही चल रही है। इवन यहाँ पर लुइस एनरिके अपना लॉन्ग टर्म विजन दिखा भी चुका है, विजन दिखाया है सिर्फ और कुछ नहीं दिखाया है, और इनको प्रेजेंट भी कर चुका है कि भाई देखो मेरा आइडिया सिंपल है। और मैंने तुमको कल के एपिसोड में बताया था कि he is very respected manager और जिसको बहुत ईजिली एक्सेप्ट भी किया जाएगा और उसकी अथॉरिटी स्टैंप भी करी जाएगी। अब यहां पर जो चर्चा है वो ये है कि भाई Neymar को लेके अगर हम बात करें तो क्या Neymar की करंट सिनेरियो में ये कुछ चीजें चेंज हो सकती हैं? और ऐसे में आपको समझना पड़ेगा कि अगर ले पेरिसियन की बात करें जो कि psg का माउथपीस आप कह सकते हो कि अंदर की खबर वो अच्छी तरीके से दिखा देता है, तो उन्होंने ये चीज कहा है कि लुइस एनरिके और Neymar दोनों के बीच का जो रिलेशनशिप है वो बहुत ज्यादा अच्छा है। ऐसे में जो सिस्टम अभी बन रहा है वो ये है कि भाई Neymar को PSG सेल करना चाहती है, कंफर्म कंफर्म है भाई। उनको फर्क नहीं पड़ता कि हमने एमएनएम तोड़ दिया, उन्होंने कहा हमको सिर्फ एम रखना है और बाकी के एनएम तो हमने तोड़ दिए, जाओ, हमें नहीं फर्क पड़ता। वो यहां पर मानते हैं कि Neymar को या लोन पे चले जाए या सेल चले जाए, अगर कोई अपॉर्चुनिटी आती है तो वो दो मिनट भी नहीं सोचेंगे। और यहां पर शायद से शायद से लुइस एनरिके वीटो भी नहीं कर सकता कि नहीं मेरे को Neymar के साथ यूज करना, वो नहीं कर पाएगा। अब यहां पर इंपॉर्टेंट चीज आपको ये भी समझनी पड़ेगी कि Neymar अभी एज सच कोई ऑफर नहीं है, सऊदी का भी एज सच जितना मैंने पढ़ा है टेबल पे कोई कोई ऑफर अभी तक नहीं आया है। तो दूसरी चीज, Neymar भी थोड़ा क्रिप्टिक है, क्या चाहता है क्या नहीं चाहता है, कौन सी कौन सा क्लब चाहता है कौन सा नहीं चाहता है। और दूसरी तरफ मैनचेस्टर यूनाइटेड का भी थोड़ा सा रगड़ा यहां पर चल रहा है, तो चीजें बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। लेकिन इसी के साथ यहां पर अगर लुइस एनरिके की एक और चीज की बात करें तो भाई यहां पर दिक्कत की बात यह है कि फाबियान रुइस की अगर हम बात करें तो भाई फाबियान रुइस का भी लफड़ा था लुइस एनरिके के साथ, हालांकि फाबियान रुइस ने मना कर दिया था, बट स्टिल लाइक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भाई किस प्लेयर को वो निकाल लेगा और किस प्लेयर को लेके आएगा। अभी जैसे मैंने तुमको कहा था कि बर्नार्डो सिल्वा को लेके मैं Neymar के चैप्टर में तुमको बताऊंगा, वो ये है कि अभी जो फ्रंट थ्री का अटैक ये प्लान कर रहे हैं ना, वो ये है कि भैया Neymar नहीं है, किलियन एम्बापे लेफ्ट पे है, बर्नार्डो सिल्वा राइट पे है, और एक स्ट्राइकर को ये देख रहे हैं जहां पर जो इनिशियल रिपोर्ट्स हैं वे हैरी केन को लेके हैं और विक्टर ओसिमन भी टॉप थ्री की लिस्ट में है, जिसमें आपको I think कोलो मुआनी भी आ गया, जिसमें हैरी केन आ गया, जिसमें विक्टर ओसिमन आ गया। कैसे वैसे, वैसे तो यहाँ पर जोनाथन डेविड को भी ये इस समय समझ रहे हैं, ये फ्रंट थ्री आगे का प्लान ये कर रहे हैं। खैर इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी chelsea की। Chelsea का अच्छा है, ये बहुत बढ़िया है, Chelsea बढ़िया टुनटुन मौसी के लड्डू पेल रही है। भाई Chelsea का मैं तुमको बता दूं सीन अभी क्या बन रहा है। Chelsea पे यह आरोप लगाया जा रहा है कि सऊदी का जो जिसने न्यूकासल के जो माई बाप हैं वही एक्चुअली में टॉड बोएली के माई माँ बाप में। अब तुमको समझना पड़ेगा थोड़ा सा इसको, थोड़ा डिटेल में अगर हम बात करें तो इस पे एक लाइक एक एपिसोड बनाना पड़ेगा। लेकिन अभी अगर हम बात करें तो सिस्टम ये बन रहा है कि भैया काफी लोग कहते हैं कि जो क्लर्क कैपिटल है, यानी कि टॉड बोली का जो कंसोर्टियम है, जो मेजोरिटी ऑफ द ओनरशिप रखता है Chelsea की, उसमें काफी हद तक जो पैसा है वो इसका लगा हुआ है, पीआईएफ का, पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड का जो भी है, इनका माई बाप का जो भी हिसाब है। ऐसे में यहां पर काफी लोग कहते हैं कि ये पैसा घुमाने की बढ़िया चीज है, ये एक मनी लॉन्ड्रिंग टाइप चल रहा है, क्योंकि असल में हिसाब ये बनाया जा रहा है कि जो गलती यहां पर टॉड बोली ने करी है और जो लफड़ा रायता फैलाया है, इकतीस जून से पहले इनको सारी चीजें बेचनी पड़ेगी अगर एफएफपी के साथ कंप्लाई करना है। ऐसे में सऊदी इनको एस्केप रूट दे रहा है, सऊदी इनका ही पैसा रिसाइकल कर रहा है। मतलब कुल मिला के आप पहले तो इन्फ्लेट मार्केट मार्केट को इन्फ्लेट कर दो बहुत सारा पैसा डाल के, और फिर जब आपका पैसा फंस जाए और आपको एस्केप रूट चाहिए तो आपके माही बाप ही घूम फिर के पैसे आ, आ जाएंगे और आपके पैसे निकाल लेंगे। इसका प्राइम एग्जांपल है कि काफी लोग ये मानते हैं कि कलिडो कुलीबाली की बात करें उसको लेके पैसा देंगे, हकीम जियच की बात करें एनगोलो कांटे को उठा लिया, फिर एक एमरिक ओबामेयांग को उठा लिया, और उसके बाद भी chelsea के एक दो और प्लेयर हैं जिसको यहाँ पर सऊदी उठा सकती है। एडवर्ड मेंडी जिसमें नाम है कि भाई एडवर्ड मेंडी भी यहाँ पर अब जाता हुआ दिख रहा है। अब खैर इसके काउंटर में यहाँ पर जितने भी लोग chelsea को डिफेंड कर रहे हैं उन्होंने भी काफी चीज कहा है। उन्होंने कहा कि देखो ऐसा है कि अभी जितनी भी चीजें इनमें हो रही है ना वो सिर्फ ट्रांजैक्शनल बेसिस है। भाई ये एक मियर फैक्ट है कि सऊदी अरेबिया chelsea के प्लेयर्स निकाल रही है। इसके पीछे दो रीजन है। पहली चीज तो ये है कि एज सच सऊदी को क्या ही फायदा होगा, जो पॉइंट है भाई सऊदी को क्या फायदा होगा जब सऊदी न्यूकासल को खरीद रखा है तो सऊदी को क्या फायदा होगा chelsea को बचाने का, ठीक है। दूसरी चीज ये है कि सऊदी को उनके प्लेयर से तो फायदा होगा। भाई आप एक बार को chelsea को हटा दो तो आपको पता है कि N'Golo Kante, Edouard Mendy, Pierre Emerick Aubameyang and Koulibaly और उसके बाद हकीम जियच, ये सारे प्लेयर्स ऐसे हैं जो सऊदी बिल्कुल चाहिए अपने क्लब में। ऑफकोर्स जो बाकी के प्लेयर उठा के ला रहे हैं तो ये भी प्लेयर्स चाहिए। ऐसे में काफी लोग ये मानते हैं कि जो भी इनके बीच में रिलेशन है वो ट्रांजैक्शनल बेसिस है। यस, अगर chelsea को इसका फायदा हो रहा है ये तो ये मेयर एक इत्तेफाक है, ये एक कोइंसिडेंस है और इसके पीछे कोई बड़ी साजिश नहीं है। हाउएवर अभी भैया चीजें बहुत डीप जा सकती हैं। It depends कि यहाँ पर प्रीमियर लीग की अगर हम बात करें, यूएफा की बात करें, या फिर अगर अंदर के जो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स हैं वो किस तरीके से इस चीज़ का खुलासा करती हैं, और उसके लिए हम यहाँ पर डेफिनेटली वेट करेंगे। लेकिन आज के अगर अपडेट एपिसोड की लास्ट अपडेट की बात करें तो आती है यहाँ पर बार्सिलोना से। तब जिजांटेस यानी कि अगर हम बात करें जिनके लीड रिपोर्टर हैं जेरार्ड रोमेरो, उन्होंने यहाँ पर यह अपडेट डाली है कि Newcastle United 30 million plus Bruno Guimaraes देके रफीनिया को उठाना चाहता है। इस एपिसोड, इस अपडेट में आगे जाने से पहले I think यहाँ पर डिस्पाइट द फैक्ट कि चाहे जेरार्ड रोमेरो कैसा भी हो, उसकी फैमिली को गाली देना और उसको गाली देना कहीं से भी मतलब नहीं बनता। I think Gerard यार हम सही बताएं तो हम उस एरा में है जहां पर हम स्पोर्ट की अपडेट देखते हैं, ESPN की अपडेट देखते हैं, गोल की अपडेट देखते हैं, मेरी अपडेट देखते हैं, स्पोर्ट्स कीड़ा की अपडेट देख लेते हैं। भाई वहां पर जेरार्ड रोमेरो गोट लेवल पे आ जाता है यार, ठीक है। उसकी अगर Messi वाली अपडेट, अब देखो मैंने बहुत क्रिटिसाइज करा उसको Messi वाली स्टोरी पे, मैं कहा भैया, और मैंने हमेशा से बोला he is mouthpiece of Barcelona, but despite that he is very reliable. भाई कल को मैं कह दूं कि ले पेरिसियन यहाँ पर psg का माउथ पीस है, मैं तो कहता हूँ, लेकिन भाई मुझे पता है कि वो सच कब सच बोल रहे हैं, क्योंकि इतना दिमाग लग जाता है, पता चल जाता है कि कब वो डिफेंड कर रहे हैं कब नहीं कर रहे। मैं being a Real Madrid fan, मेरे को पता है कि रियल मैड्रिड चैंपियन लीग से बाहर होने के बाद अब किस तरीके से यहाँ पर ब्रेन वॉश करेगी, और वो करती है, चाहे वो यहाँ पर मा-, मार्सा के थ्रू करे, चाहे वो यहाँ पर किसी और उसके थ्रू करे। We know, I think the fact is कि मेरे को क्या मिलेगा अप, लाइक अपने क्लब की पॉलिटिक्स को डिफेंड करके, and that is the mere fact कि यहाँ पर किसी भी, चाहे वो जेरार्ड रोमेरो बार्सिलोना का ही एक इटरनल राइवल का, राइवल का ही माउथ पीस क्यों ना हो, उसको रिस्पेक्ट करना बनता है। वापस बैक टू स्टोरी पे आते हैं। I think यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें, रफीनिया की बात करें, काफी लोग यहाँ पर फैब्रिजियो रोमानो ने इसके काउंटर में ये चीज डाला है कि ब्रूनो गमारेश का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करना न्यूकासल की प्रायोरिटी है। देखो मैं भी ये मान के चलता हूँ कि आई थिंक ब्रूनो गमारेश नहीं जाएगा न्यूकासल यूनाइटेड से अनटिल अनलेस वो एक ऐसा मिडफील्डर साइन कर ले जो कि उस लेवल का हो और उस रोल को कर ले। बार्सिलोना ट्राई करेगी और खुद ये जेरार्ड रोमेरो ने भी कहा है कि डिस्कस्ड हुआ है, अभी पेपर और टेबल पे कुछ भी नहीं आया है। तो इन वर्ड्स का भी आपको बहुत ध्यान रखना पड़ता है जब ये बड़े बड़े रिपोर्टर्स ऐसे रिपोर्ट करते हैं। When they से कि डिस्कशन में है, समझ जाओ कि अभी टेबल पे कुछ भी नहीं है। When they से कि बहुत क्लोज है तो आप कह सकते हो कि टेबल पे आने वाला है। एंड मैं लेजिट से कि फॉर्मल ऑफर आ गया, इसका मतलब टेबल पे आ ही गया है। बाकी thank you so much guys for watching this episode. अगर आपको एपिसोड पसंद आता है एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस तरह फुटबॉल से एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल में मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tuned, stay safe and I will see you in the next episode. मिया सान मिया।